हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हो आप लोग? आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Torque on Dipole। किसी Electric Dipole को यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में आप रखोगे तो उस पर एक Torque जनरेट होता है, उसी का डेरिवेशन हम लोग देखने वाले हैं। हमने एक यहाँ पे कंसिडर किया है डायपोल जो किसी थीटा एंगल पे इलेक्ट्रिक फील्ड से रखा हुआ है। हम जान रहे हैं यहाँ पे कि डायपोल मोमेंट हमेशा नेगेटिव से पॉजिटिव चार्ज होता है और वो इलेक्ट्रिक फील्ड से थीटा एंगल बना रहा है। तो यहाँ पे देख रहे हैं कि इलेक्ट्रिक फील्ड में चार्ज अगर पॉजिटिव है तो उस पर फोर्स जो लगेगा इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में लगती है, और नेगेटिव चार्ज पे फोर्स जो लगती है वो opposite to the direction of electric field. तो यहाँ पे देखिए प्लस क्यू ई और माइनस क्यू ई दो हो गया। तो यहाँ पे जो आपका नेट फोर्स हो गया दोनों चार्जेस पे वो क्या हो गया, जीरो हो गया। नेट फोर्स क्या हो गया, जीरो हो गया। तो ये दोनों बिहेव करेगा, फोर्स बराबर है तो ये बिहेव करेगा कपल ऑफ फोर्स के कारण, जो प्रोड्यूस करेगा इसमें Torque, और ये Torque इसको रोटेट करवाएगा डायपोल को क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। तो ये Torque कैसे निकलेगा इसके डेरिवेशन हम लोग देखेंगे। तो यहाँ पे हमको Torque के लिए परपेंडिकुलर डिस्टेंस चाहिए, तो ये दोनों फोर्सेस के बीच के परपेंडिकुलर डिस्टेंस आर परपेंडिकुलर मैंने लिया है। उस परपेंडिकुलर डिस्टेंस को निकालने के लिए हमने यहाँ साइन थीटा अप्लाई किया है। तो sine theta equal to R perpendicular by two L, तो R perpendicular equal to R perpendicular equal to two L sine theta है ना। टू एल यहाँ पे डायपोल लेंथ है। अब उसको मैंने Torque के फॉर्मूले में पुट किया, तो Torque का फॉर्मूला क्या होता है, आइदर एक फोर्स और into perpendicular distance between them. तो Torque equal to F into R perpendicular, F का वैल्यू कोई भी एक चार्ज पे लगने वाला फोर्स क्यू इंटू ई और R perpendicular two L sine theta. Q into two L को एक साथ कर दीजिए, जो डायपोल मोमेंट हो गया, तो फॉर्मूला आ गया Torque बराबर P E sine theta. Vector form में लिखोगे तो Torque वेक्टर बराबर पी क्रॉस ई हो जाएगा। अब इसमें केस वन लिए जब angle theta equal to zero degree है, मतलब Electric Dipole जो है वो इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में है, डायपोल मोमेंट इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में है, जैसा केस वन में मैंने लिया है। तो यहाँ पे एंगल जीरो डिग्री होता है, साइन जीरो जीरो हो गया तो Torque भी जीरो हो गया, रोटेशन नहीं होगी, ठीक है। और नाइन्टी डिग्री लूँगा तो साइन नाइन्टी वन हो जाता है, तो Torque का वैल्यू पी ई हो जाता है, जो मैक्सिमम सबसे ज़्यादा Torque लगेगा इस कंडीशन में, सेकंड कंडीशन में। थर्ड कंडीशन में जब वन एटी डिग्री पे हो जाएगा, मतलब कि नेगेटिव चार्ज चला गया इलेक्ट्रिक फील्ड के के तरफ बल में, उसके अपोजिट में आ गया पॉजिटिव चार्ज, तो मोमेंटम जो डायपोल मोमेंट है वो वहाँ पे फिर से साइन एक सौ अस्सी डिग्री जीरो बनाएगा, ठीक है। अब फिर से अब डायपोल को हम अगर हम यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में रखे हैं तो क्या पोटेंशियल होगा, उस डायपोल का क्या पोटेंशियल होगा। तो यहाँ फिर से हमने डायपोल मोमेंट पी लिया है जो थीटा एंगल पे है, इलेक्ट्रिक फील्ड से थीटा एंगल पे है। तो हम जानते हैं वर्क, जो जितना वर्क करिएगा उतना ही उसके अंदर पोटेंशियल एनर्जी स्टोर होगा। तो हमने यहाँ पे स्मॉल एंगुलर डिस्प्लेसमेंट, क्योंकि रोटेट होगा तो डिस्प्लेसमेंट डी थीटा के टर्म में लेना पड़ेगा और जो फोर्स होगा वो Torque के टर्म में होगा, तो स्मॉल वर्क, वर्क डन जो होगा डी डब्ल्यू वो हो जाएगा क्या, tau into D theta. Tau का वैल्यू हम लोग अभी पढ़े हैं Torque का पी साइन थीटा, तो मैंने वैल्यू पुट किया और एक हम जनरल ले लिया कि जो थीटा है वो वेरी कर रहा है थीटा वन से लेके आपका थीटा टू, है ना। कोई जनरल एक एंगल ले लिया थीटा वन से थीटा टू, अगर आप इसको रोटेट करवा रहे हैं तो क्या आपको वर्क करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आपका इंटीग्रेशन करना होगा कि अगर मान लेते हैं थीटा वन से थीटा टू आप वर्क डन निकालना चाहते हैं तो डी डब्ल्यू का इंटीग्रेशन करिए, इधर पी साइन थीटा का इंटीग्रेशन करिए और उसमें जो लिमिट होगा वो आपका क्या होगा, थीटा वन से लेके थीटा टू पुट करना होगा, है ना। तो नेक्स्ट पेज में हम लोग चलते हैं। तो यहाँ पे अब हम लोग को इंटीग्रेशन करना पड़ेगा वर्क डन निकालने के लिए, तो बहुत सारे इंटीग्रेशन लेंगे। तो डी डब्ल्यू का इंटीग्रेशन डब्ल्यू और कॉस साइन थीटा का integration minus cos theta, limit put किया मैंने तो W equal to minus P cos theta two upper limit में और minus lower limit theta one put करने से माइनस कॉस थीटा वन आ गया। तो ये वर्क डन potential एनर्जी के टर्म में स्टोर होगा, तो U equal to minus P cos theta two minus cos theta one. यहाँ पे मैंने थीटा वन नाइन्टी डिग्री लिया है इसलिए क्योंकि कॉस नाइन्टी पुट करोगे तो जीरो, मतलब जीरो पोटेंशियल से स्टार्ट कर रहा हूँ और दूसरा कि जनरल एंगल थीटा ले रहा हूँ थीटा टू। तो मैंने वैल्यू पे पुट किया U equal to minus P cos theta minus cos ninety, cos ninety zero, तो वैल्यू आ गया U equal to minus P cos theta. जो <clears throat> वेक्टर फॉर्म में लिखोगे तो ये डॉट प्रोडक्ट का फार्मूला है, तो ये आ गया formula U equal to minus P dot E. अब इसमें मैंने केस लिया है कि थीटा इक्वल टू अगर जीरो डिग्री एंगल हो तो थीटा जीरो होगा तो कॉस जीरो का वैल्यू वन होता है, तो यहाँ पे potential एनर्जी जो हो गया मिनिमम। आप जानते हैं कि कहीं भी अगर मिनिमम एनर्जी होता है तो वह स्टेबल होता है, तो ये डायपोल जो है स्टेबल इक्विलिब्रियम, क्योंकि नेट फोर्स तो ऑलरेडी यहाँ पे जीरो होगा, है ना, जीरो डिग्री पे पहले केस में देखें Torque में, और जब नाइन्टी डिग्री पे हो तो सेकंड केस में मैंने एंगल नाइन्टी डिग्री लिया है तो कॉस नाइन्टी जीरो होता है, तो यहाँ पे potential एनर्जी जीरो हो गया। अब थर्ड केस में मैंने एक सौ अस्सी डिग्री पे लिया है, theta equal to one eighty degree, मतलब कि डायपोल मोमेंट है opposite to the electric field है, तो यहाँ पे कॉस वन एटी माइनस वन होता है, तो U equal to plus E E P E हो गया। तो potential एनर्जी यहाँ मैक्सिमम हो तो डायपोल अनस्टेबल इक्विलिब्रियम में होगा। Thank you for watching this video, आप बने रहिए।